पहले चरण का इलेक्शन हुआ था, उसी में ये बौखला गए थे, इनको हो गया कि ये हमारी सीटें नहीं आ रही हैं और दूसरे चरण में और ज़्यादा पिछड़ गए हैं।
माइक छोड़ दीजिए।
जब और पिछड़ गए हैं तो उनका तो डेढ़ सौ सीटें आ जाए वो भी बहुत बड़ी बात है।
क्या सिर्फ अपोजिट पार्टी के पॉलिटिशियन गलत है? उनके अपने पार्टी के साफ सब शरीफ हैं। किसी एक बीजेपी के बंदे पर ईडी के इंस्पेक्शन और उसके किसी के ऊपर ईडी की इंक्वायरी करवाई उन्होंने। क्या सारे मंत्री शरीफ हैं? क्या पूरी सरकार शरीफ है? दूसरा घर साफ करने बजाय अपना घर साफ करना सीखे।
और इससे गंदा प्राइम मिनिस्टर आ नहीं सकता।
नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं National Dastak. देश में लोकसभा चुनाव चल रहे हैं, दो चरण के चुनाव हो गए हैं और सबकी नजर अब तीसरे चरण पर है। और ऐसे में जानना जरूरी है कि दो चरण में जो चुनाव हुए वो किसके तरफ जा रहा है, क्योंकि भाजपा लगातार 400 पार के नारे दे रही है। वहीं राहुल गांधी की बात करें तो वो जनता की बात कर रहे हैं। सर, क्या लगता है इस बार क्या रुझान आने वाला है?
देखिए, पहले जो पहले चरण का इलेक्शन हुआ था उसी में ये बौखला गए थे, इनको हो गया कि ये हमारी सीटें नहीं आ रही हैं और दूसरे चरण में और ज़्यादा पिछड़ गए हैं।
माइक छोड़ दीजिए। हम्म हम्म
जब और पिछड़ गए हैं तो उनका तो डेढ़ सौ सीटें आ जाए वो भी बहुत बड़ी बात है, क्योंकि लोग अंदर से ही इनसे बहुत खफा है और जो मिसरूल मोदी जी ने दिया है और ऐसा शायद किसी के टाइम में नहीं हुआ और इससे गंदा प्राइम मिनिस्टर आ नहीं सकता।
हम्म जी। राहुल गांधी की बात करें तो वो राहुल गांधी जो है लगातार S C S T O B C की बात कर रहे हैं, जातीय जनगणना की बात कर रहे हैं, तो क्या लगता है वो बात कर रहे हैं और आने वाले समय में इस पर जो है हकीकत में जमीनी स्तर पर काम भी होगा या सिर्फ बातें रह जाएंगी?
देखिए, राहुल गांधी पढ़े लिखे हैं, जो बात करते हैं वो ठीक कर रहे हैं, गलत नहीं कर रहे।
हम्म हम्म
और आपने कहा जातीय गणना, जाति गणना इसे आ, ये तो आज की बात है, मैंने तो कई साल पहले कहा था, बेशक जाति गणना हो ना हो, लेकिन जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, आप हमारे को उसमें जितने हमारी जनसंख्या उसके हिसाब से हमारे को नेचुरल रिसोर्सेज दे दीजिए, आप रिजर्वेशन ले लीजिए।
हम्म हम्म हम्म
आप मेरे को एक माइन देंगे मेरे उसको, तो उस माइन में मुझे इंजीनियर भी चाहिए, अकाउंटेंट भी चाहिए, क्लर्क भी चाहिए, सब चाहिए, तो मैं वहाँ रिजर्वेशन प्रोवाइडर बन जाऊँगा।
हम्म हम्म हम्म
रिजर्वेशन का लालच हमें ना दे। रिजर्वेशन जो हमारी है वो किसके बदले है? पूना पैक्ट के बदले। गांधी मर जाता, हमें कोई दुख नहीं था, मर जाता।
हम्म
जो बाबा साहब ने मांगा था कि भाई मुझे तो अपना अलग कंट्री चाहिए, जैसे जिन्ना ने मांगा था, आप दे देते।
हम्म हम्म
आज क्यों कहते हो कि हमें, हमें संविधान बदलेंगे? किस लिए बदलोगे भाई तुम संविधान, किस लिए?
सर, आज जो है कबीर जन कल्याण मंच के द्वारा वार्षिक समारोह रखा गया, इसके बारे में जरा सा जानना चाहेंगे, क्या कुछ उद्देश्य रहा, क्या कुछ हुआ यहाँ?
देखिए, कबीर, मैं कबीर जन कल्याण मंच का जनरल सेक्रेटरी हूँ।
हम्म
एज जनरल सेक्रेटरी इसकी फाउंडेशन और जो इसके फॉर्मेशन है वो 1999 ईयर का है।
नाइन।
हम्म
जब हमने 1999 ईयर में यह फॉर्म किया तो There was essential necessity to form such type of मंच जिससे हम अपने लोगों की, अपने ना केवल अपने ही, इवन दूसरे लोगों की भी भलाई कर सकें।
hmm. हम्म।
भलाई कैसे कर सकें? कहीं उनके साथ अनजस्टिस हो रहा है, किसी गरीब के बच्चे पढ़ नहीं रहे, जो बच्चे पढ़ नहीं जो पढ़ने में असमर्थ हैं उनको हम किताबें प्रोवाइड कराएं, और चीज़ें दें, स्टेशनरी दें और उनको प्रॉपर गाइडेंस दें।
जी।
और टेंथ के बाद जो बच्चों को जो मेन ज़रूरत है कैरियर गाइडेंस की, वो भी हमने कराया है।
हाँ।
और इवन हम तो गांव-गांव जा कर के, अभी मैं बताऊं आपको, आपको मैं एक और एग्जांपल बताऊं, ये दिल्ली का एग्जांपल है।
हम्म।
ग्राम शिकारपुर में एस सी एस टी के विचारों के घर गिरवाने के लिए गलत ऑर्डर पास करा लिया हाई कोर्ट से।
हम्म।
जब वो मेरे पास आए तब मैंने उनका केस लड़ा और उस ऑर्डर को क्वेश करा, अदरवाइज वो बेचारे आज बेघर होते।
जी बिल्कुल। तो आपने बताया कि किस तरीके से लोगों के जनहित के जो है कल्याण के लिए ये सब कुछ किया जाता है।
क्योंकि
पॉलिटिकल मुद्दे पर वापस आते हैं, देश में चुनाव है, राहुल गांधी तमाम बड़े वादे कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ भाजपा जो है मंगलसूत्र और तमाम तरीके के बयान दे रही है। सर क्या कहेंगे, दोनों पार्टियों में इंडिया वर्सेस इंडिया में क्या लगता है, कौन जनता की बात कर रहा है, कौन जनता के लिए भलाई के काम करेगा, या फिर सिर्फ ये वादे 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 बनकर रह जाएंगे और सिर्फ वही चलेगा जो चलता आ रहा है?
देखिए, जनता की बात तो दिखावा मात्र होती है।
हम्म।
सबकी पार्टियों के अपने अपने एजेंडा फिक्स है, उनको अपने अपने एजेंडा कवर करने हैं, किसी भी तरीके से करने हैं।
हम्म। हाँ। हम्म।
मैं इसमें किसी एक पार्टी को दोष नहीं देना चाहूँगा।
हम्म।
अपने टाइम पे सब अपने अपने हिसाब से गेम कार्ड खेलते हैं, ठीक है।
हम्म।
रही बात मंगलसूत्र की, तो कौन किसी का मंगलसूत्र छीन सकता है?
हम्म।
कैसी बातें करते हैं, इलॉजिकल सी बात है।
हाँ।
मंगलसूत्र कोई किसी का छीन सका है? प्रॉपर्टी जो बना रहे हैं अपनी, वो एक गूढ़ विषय है।
हम्म।
उसको प्लेटफॉर्म पे ये बोल देना कि आपकी प्रॉपर्टी छीन ली जाएगी, वो छीन लिया जाएगा, ये इतना आसान काम नहीं है। आप पहले उसके प्लस और माइनस पॉइंट्स को सोचिए, तब आप उस पर डिबेट कर पाएंगे।
सिर्फ प्रॉपर्टी नहीं, कह रहे हैं कि दो घर अगर किसी के पास है तो गणना किया जाएगा और एक दूसरे ब-, जिनके ज्यादा बच्चे हैं उन्हें दे दिया जाएगा।
सिर्फ घर की होगी, हर चीज़ की होगी।
हम्म।
अगर एक एक चीज़ की सुई से लेकर महल तक की गणना होती है तो होनी चाहिए, बिल्कुल होनी चाहिए, कोई नहीं, सबको सबको बराबर का हक है, मिलना चाहिए।
जी। हम्म।
लेकिन अगर इसमें सेलेक्टिव ऑप्शन होगी कि किसी को टारगेट कर, जैसे आज ईडी क्या कर रही है, क्या सिर्फ अपोजिट पार्टी के पॉलिटिशियन गलत हैं?
हम्म।
उनके अपने पार्टी के साथ सब शरीफ हैं। किसी एक बीजेपी के बंदे पर ईडी की इंस्पेक्शन हुई है?
हम्म।
इसी तरीके से अगर इस कानून का आता है, अगर सब पे एक साथ होता है तो किसी को बुरा नहीं है। देखिए, जब आप किसी उसमें मकान बनाते हैं और हर एक कोई दो दो फुट चार फुट इंक्रोचमेंट करता है, और जब सफाई होती है तो पूरी गली की सफाई होती है, किसी को दुख नहीं होता।
हम्म। हम्म।
लेकिन सेलेक्टिव चार घरों का लेके अगर आप बालकोनी तोड़ते हैं, उसका वो तोड़ते हैं, तो वो गलत होता है।
हम्म।
आप सेलेक्टिव कीजिए, जो भी करना है एक शुरू से लेकर आखिर तक सबके कीजिए, हम सबके साथ है, सरकार के साथ है, कोई दिक्कत नहीं है।
चुनाव आयोग पर जिस तरीके से सवाल उठे हैं और आगे अभी हम जिस मंच पे आए हैं वहाँ पर लोगों के जनहित की बात की जाती है, शोषित वंचित की बात की जाती है। दूसरे चरण के चुनाव में हमने देखा राजस्थान में वोटिंग के दौरान दलितों और आदिवासियों को वोट डालने तक से रोक दिया गया, उन्हें उनके साथ मारपीट की गई।
ये तो केंद्र सरकार से पूछिए ना।
नहीं, मैं मैं मैं
जी।
इसका तो आ, सरकार सरकार उनके पास है, फोर्स उनके पास है।
मैं दूंगा।
हाँ।
क्यों हो रहा है ये? सरकार वहाँ पे जो राजस्थान में सर, के, के राज्य सरकार है वो भी एक ही सर, पार्टी की है, जो सेंटर में सरकार है वो भी एक ही पार्टी की है, जो सिक्योरिटी किया जा रहा है वो भी एक पार्टी की है।
हाँ। बीजेपी की सरकार है। हाँ। जी। हाँ।
तो आप समझ सकते हो कि दिखाया क्या जा रहा है, एक्चुअल में हो क्या रहा है, कितना सुधार हुआ है।
जी सर के आ, हाँ आऊंगी आपके पास। सर बताइए क्या कह रहे थे?
मैं ये कह रहा हूँ, जो आपने अभी सवाल पूछा था कि दलित और शोषित वंचितों को वोट नहीं डालने दिया, और आपकी इलेक्शन कमीशन के बारे में क्या राय है?
हाँ। हम्म।
जो मेरा बॉस होगा, मैं लॉयल किसके अगेंस्ट, किसके प्रति हूँगा?
पर आप बॉस की बात कर रहे हैं, चुनाव आयोग स्वतंत्र है, चुनाव आयोग का बॉस है वो।
नो, स्वतंत्र स्वतंत्र नहीं, चुनाव आयोग की अपॉइंटमेंट के लिए मोदी सरकार ने रूल बदल दिए, जिसमें के एक मिनिस्टर, एक प्राइम मिनिस्टर और एक अपोजिशन लीडर, उसमें सीजीआई एक मेंबर होते थे, तो independency of independency of selection कहाँ रहा?
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
जो दो मेंबर किसके हैं? Prime minister and minister.
Hmm.
Minister किसका लॉयल है? प्राइम मिनिस्टर का लॉयल है।
हम्म।
और जो अब इलेक्शन कमिश्नर लगाया वो किसका लॉयल रहेगा?
मतलब आप कह रहे हैं कि चुनाव आयोग जो है मोदी जी के कब्जे में है और मोदी जी बॉस है।
बिल्कुल कब्जे, बिल्कुल कब्जे में बॉस है, क्योंकि उसका सिलेक्शन ऐसे ढंग से किया।
हाँ।
अगर आप मेरे एम्प्लॉय होंगे, मेरे अगेंस्ट आ जाएंगे, बोलेंगे, है ही मत आप में।
पर सरकारी संस्था है चुनाव आयोग तो हमेशा से स्वतंत्र माना जाता रहा है, चुनाव स्वतंत्र कराने की जिम्मेदारी उस पर है और वहां
सेम सेम पोजीशन वो मान,
मैडम ईडी ईडी भी ईडी भी स्वतंत्र है,
पर तमाम जो है।
वो
हाँ।
काम कर रही है स्वतंत्र रूप से। आप बताइए, ईडी स्वतंत्र है क्या?
वो माना जाता रहा।
स्वतंत्र रूप से काम कर रही है ईडी?
हाँ।
किस पे केस दर्ज कर रही है? सिर्फ सिलेक्टिव लोगों पे?
इसके लिए तो मोदी जी कह रहे हैं कि कोई भी संस्था अगर काम ना करे तो सवाल उठाना लाजमी है।
मोदी जी कसम उठा के कह दे कि उनके मंत्री के उनके पास कोई शिकायत नहीं और उसके किसी के ऊपर ईडी की इंक्वायरी करवाई उन्होंने।
पर न... हाँ।
क्या सारे मंत्री शरीफ हैं? क्या पूरी सरकार शरीफ है? करवाएंगे किसी पे इंक्वायरी? करवाइए, हम भी खुश होंगे। मोदी वोट हमारा बीजेपी को जाएगा अगर इतना काम करते हैं तो।
हम्म। पर मोदी जी का तो ही मोदी जी का तो ही वादा है कि ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, भ्रष्टाचारियों को चुन चुन के सलाखों के पीछे पहुंचाऊंगा।
सेलेक्टिव ना करें ना, सेलेक्टिव ना करें। ये स्लोगन अपने पार्टी पे लागू करें, बहुत अच्छा रहेगा। दूसरा घर साफ करने बजाय अपना घर साफ करना सीखें।
मोदी जी का घर गंदा है।
बिल्कुल बिल्कुल है, आप समझते हैं कि है, बिल्कुल नहीं होगा क्या?
हम्म।
ऐसी कौन सी कंपनी है जो सोलह हज़ार से शुरू के कि ना पचास हज़ार से शुरू करके सोलह करोड़ की कंपनी बन गई?
हम्म।
मैं नाम नहीं लूंगा उसका किसी का भी, सबको मालूम है। एक साल में पचास हज़ार की कंपनी सोलह करोड़ की बन गई, कौन सा काम था वो? उस पर करी किसी ने इंक्वायरी?
जी, आऊंगी फिर से आपके पास। जी, आप बता रहे थे कि मोदी जी बॉस है, बताइए।
मैंने आपको सिलेक्शन प्रोसीजर बता दिया।
हम्म।
जब सिलेक्शन प्रोसीजर में जिसको मैं सेलेक्ट करूंगा, he will be loyal to me.
हम्म। हम्म। हम्म।
उसकी इंडिपेंडेंसी जो आपने कहा कि इंडिपेंडेंट है, वो कॉन्स्टिट्यूशन इंस्टीट्यूशन है, कॉन्स्टिट्यूशनल इंस्टीट्यूशन है, कहाँ रह गई?
हम्म। हम्म। बस मैं ये सवाल पूछ रही हूँ कि माना उन्होंने सेलेक्ट किया, कानून बदल दिए, पर चुनाव आयोग की जिम्मेदारी होती है स्वतंत्र काम कराने की।
हाँ, अगर जिम्मेदार अगर वो जिम्मेदारी स्वतंत्रता से निभाएं तो तो वो कॉन्स्टिट्यूशन संस्था इंडिपेंडेंटली काम कर रही है।
हम्म।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।